प्रमुख तिलहन फसल सोयाबीन की खेती करने वाले किसान अब पछता रहे हैं कि उन्होंने इसकी खेती क्यों चुनी। पछताने की वजह यह है कि किसानों को मंडियों में अच्छा दाम नहीं मिल पा रहा है। सोयाबीन का न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP चार हजार छह सौ रुपये प्रति क्विंटल तय है, जबकि इससे कम दाम पर ही उन्हें संतोष करना पड़ रहा है। देश के प्रमुख सोयाबीन उत्पादक महाराष्ट्र की 80 प्रतिशत से अधिक मंडियों में सोयाबीन का कोई भाव नहीं मिल पा रहा है, जबकि दूसरी ओर तिलहन फसलों में हमारा भारत बहुत पीछे है और हर साल करोड़ों रुपए का खाने का तेल दूसरे देशों से मंगाता है। किसान निराश हैं, उन्हें न तो प्याज का सही दाम मिल रहा और न सोयाबीन का। आखिर वो कौन सी फसल उगाएं? महाराष्ट्र की प्रमुख फसलों में सोयाबीन, प्याज, कपास, चना और अंगूर है। इनमें से दो कृषि उपजों का दाम काफी कम है। दोनों की खेती करने वाले किसान काफी परेशान हैं। महाराष्ट्र एग्रीकल्चरल मार्केटिंग बोर्ड के अनुसार छत्रपति संभाजीनगर में 23 जनवरी को सिर्फ 12 क्विंटल सोयाबीन बिकने के लिए आया था। इसके बावजूद न्यूनतम दाम 4400, अधिकतम 4450 और औसत दाम 4425 रुपये रहा। औरंगाबाद जिले की सिल्लोड मंडी में सिर्फ 30 क्विंटल प्याज बिकने के लिए आया। इसके बावजूद न्यूनतम दाम 4500 और अधिकतम दाम 4550 रुपये क्विंटल रहा। सोयाबीन अनुसंधान संस्थान ने बताया है कि सोयाबीन क्यों भारत के लिए महत्वपूर्ण फसल है। संस्थान के अनुसार इस समय सोयाबीन देश में कुल तिलहन फसलों का 42 प्रतिशत और कुल खाद्य तेल उत्पादन में 22 फीसदी का योगदान दे रहा है। जनसंख्या में वृद्धि के साथ खाद्य तेल की मांग बढ़ रही है। विभिन्न तिलहनी फसलों द्वारा करीब 50 प्रतिशत ही मांग को पूरा किया जा रहा है। बाकी 50 प्रतिशत मांग आयात द्वारा पूरी हो रही है। सभी तिलहन फसलों में सोयाबीन ही ऐसी फसल है जिसमें खाद्य तेल के उत्पादन में भारत को आत्मनिर्भर बनाने की क्षमता है। हालांकि किसानों का कहना है कि अगर उन्हें दाम नहीं मिला तो वो इसकी खेती कम कर देंगे। Bureau report, Market Times TV.